Hello everyone, welcome back to Target for IQ. आज की क्लास में हम सेक्शन 53 से डील करेंगे, जो कि बात करता है एग्जामिनेशन ऑफ अरेस्टेड पर्सन। इससे पहले वाली क्लास में हमने दो टाइप के एग्जामिनेशन करे थे। पहला एग्जामिनेशन था कि जब हम किसी एक्यूज्ड को एग्जामिन करते हैं। दूसरा एग्जामिनेशन था अगर एक्यूज्ड को कर रहे हैं और वो एक्यूज रेप होना, रेप एक्यूज होना चाहिए, यानी कि जिसने रेप किया है उसका एग्जामिनेशन। आज की क्लास में सेक्शन 53 से है कि हम अरेस्टेड पर्सन, यानी जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया है, अगर वो पुलिस स्टेशन में उसको लेकर आए हैं तो उसका एग्जामिनेशन होगा। ठीक, ये मैंडेटरी है क्योंकि वहां पे बेयर एक्ट में शैल वर्ड यूज किया गया है, तो मैंडेटरी है उसका एग्जामिनेशन कराना। अब बात आती है एग्जामिनेशन कौन कराएगा, तो एग्जामिनेशन कराएगा मेडिकल ऑफिसर। ठीक, इससे पहले जो हमने दो सेक्शन से मैं एग्जामिनेशन की बात करी थी वो करते थे रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर। बट याद रखना, अगर अरेस्टेड पर्सन का एग्जामिनेशन होगा तो मेडिकल ऑफिसर ही उसका एग्जामिनेशन करेगा। अब ये मेडिकल ऑफिसर या तो गवर्नमेंट जॉब में उसकी जॉब होनी चाहिए या स्टेट स्टेट गवर्नमेंट में। ठीक, इन केस अगर मेडिकल ऑफिसर नहीं मिलता है कि एग्जामिनेशन हो और मेडिकल ऑफिसर एब्सेंट है, तो उसकी जगह हम रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर को बुलाकर एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। ठीक, तो हमें याद रखना है मेडिकल ऑफिसर ही एग्जामिन करेगा, अगर एब्सेंट है तो रजिस्टर्ड मेडिकल एग्जामिने प्रैक्टिशनर एग्जामिन करेगा। अब पहले इसमें एक मेडिकल ऑफिसर और रजिस्टर्ड मेडिकल ऑफिसर ऑफिसर अगर उन, उनका मन है, वो उनका डिजायर है कि एक एग्जामिनेशन से काम नहीं बनेगा, हमें दो या दो से ज़्यादा एग्जामिनेशन की ज़रूरत है, तो ये वाला प्रोविजन अभी बीएनएसएस में नया ऐड हुआ है। तो याद रखना CrPC का जो पुराना प्रोविजन था उसमें एज सच कोई बात नहीं करी गई थी, बट अब ये बोला गया है कि अगर मेडिकल ऑफिसर एग्जामिन कर रहा है या रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर कर रहा है और उसको लगता है कि जो मैंने एग्जामिनेशन करा है वो सफिशिएंट नहीं है, मुझे एक बार या उससे ज़्यादा भी एग्जामिनेशन की ज़रूरत है, तो वो कर सकते हैं। राइट। फिर अगर फीमेल फीमेल का एग्जामिनेशन अगर हमें कराना है तो हमें याद रखना है कि फीमेल रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर या फीमेल मेडिकल ऑफिसर ही उसका एग्जामिनेशन करा सकती हैं। फिर बात करते हैं such officer shall prepare a record of examination. जब एग्जामिनेशन होगा, हमने पहले भी पढ़ा था कि फिर उसका रिकॉर्ड किया जाता है, रिपोर्ट बनती है। ठीक, तो ऐसे ही अगर सेक्शन 53 में जब एग्जामिनेशन करेंगे तो हम उस एग्जामिनेशन को रिकॉर्ड करेंगे, रिपोर्ट तैयार करेंगे, और जब वो रिपोर्ट तैयार हो जाएगी उसकी एक कॉपी हम अरेस्टेड पर्सन को दे देंगे, जिसका एग्जामिनेशन हो रहा है उसको देंगे। अगर उसको नहीं दे रहे हैं तो अरेस्टेड पर्सन जिसका नाम दे कि आप मेरे बिहाफ पे मेरे फैमिली मेंबर या मेरे रिलेटिव या मेरे फ्रेंड को दे दो, तो हम उसको भी एक कॉपी दे देंगे।
अब बात करते हैं सेक्शन 54 बात करता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ अरेस्टेड पर्सन। ठीक, आइडेंटिफिकेशन किसकी, जिस व्यक्ति को हमने अरेस्ट किया है। तो पहले जो CrPC थी उसमें सेक्शन 54 ए था, बट अब सेक्शन 54 ही है। अब ए कैपिटल ए नहीं है, पहले कैपिटल ए था, अब खाली सेक्शन 54 है। तो जिस व्यक्ति को हमने अरेस्ट किया है, ठीक, उसका एग्जामिनेशन क्यों जरूरी है? क्योंकि इन्वेस्टिगेशन हो गई और इन्वेस्टिगेशन में उसके अगेंस्ट हमें एविडेंस कलेक्ट करना है, तो इस पर्पस के लिए उसका एग्जामिनेशन यानी आइडेंटिफिकेशन जरूरी है। आइडेंटिफिकेशन एक इसलिए भी जरूरी होता है कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई ऑफेंस किया है, जिसके खिलाफ किया है, उसको पता नहीं कि वो बाय नेम कौन सा एक्यूज था, बट उसने उसका चेहरा देखा हुआ था, तो पुलिस क्या करती है, जिस जिस पे शक जाता है उन सारे व्यक्ति को अरेस्ट कर लेती है और फिर जिसके अगेंस्ट ऑफेंस हुआ यानी जो विक्टिम है उसको पुलिस स्टेशन बुलाएंगे और कहेंगे कि इनमें से जो चार पांच बंदे खड़े हैं आप बताइए किसने ऑफेंस किया है। तो जिसको वो आइडेंटिफाई कर लेंगे तो वो बंदा आइडेंटिफाई हो जाएगा एज एक्यूज्ड। ठीक, अब इसका प्रोसेस क्या है? अब ऐसे नहीं है कि पुलिस का मन किया और आइडेंटिफिकेशन करा दी, नहीं। आइडेंटिफिकेशन कराने के लिए जो पुलिस का ऑफिसर इंचार्ज होगा पुलिस स्टेशन का, जिसे एसएचओ बोलते हैं, वो रिक्वेस्ट करेंगे। एसएचओ रिक्वेस्ट करेगा किसको? court को, जिसका जुरिस्डिक्शन बनता है उस केस पर, ठीक, कि ऐसे ऐसे हम एक व्यक्ति का आइडेंटिफिकेशन कराना चाहते हैं, आप परमिशन दे दीजिए। तो फिर जब court के पास रिक्वेस्ट करेंगे, court क्या करेगी? court उस व्यक्ति को जिसका आइडेंटिफिकेशन होना है उसको कहेंगे कि आपका आइडेंटिफिकेशन होना है, आप इस इस तारीख को या तो आ जाइए या उपस्थित प्रेजेंट हो जाइए, right. If identifying person is mentally और फिजिकली डिसेबल्ड। अब एक सिचुएशन ऐसी आती है कि जिस व्यक्ति को आइडेंटिफिकेशन करनी है यानी जिसको पहचानना है कि इस व्यक्ति ने ऑफेंस किया है, अगर वो मेंटली डिसेबल्ड है, ठीक, या फिजिकली डिसेबल्ड है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में जो आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट होगा वो मजिस्ट्रेट की सुपरविजन में होगा, यानी कि जिस जगह पे आइडेंटिफिकेशन होगा वहां पे मजिस्ट्रेट प्रेजेंट रहेगा। ठीक, अब जो हमारा न्यू CrPC है यहाँ पे सिर्फ मजिस्ट्रेट वर्ड इंक्लूड है, पर पुरानी CrPC में जुडिशियल मजिस्ट्रेट था। तो एक ये डिफरेंस है आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखना। पुराने में जुडिशियल मजिस्ट्रेट था, अब न्यू बीएनएसएस में सिर्फ और सिर्फ मजिस्ट्रेट की बात करी गई है। ठीक, तो जो ये आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस होगा मजिस्ट्रेट के सामने होगा। मजिस्ट्रेट क्या सुनिश्चित करेगा, वहां पे जो प्रेजेंट होगा मजिस्ट्रेट वो क्या सुनिश्चित करेगा, वो ये देखेगा कि जो ये प्रोसेस चल रहा है आइडेंटिफिकेशन का ये कंफर्टेबली हो, ऐसा ना हो कि अरेस्टेड पर्सन या फिर जो दूसरा व्यक्ति जो आइडेंटिफाई कर रहा है वो डिस्कम्फर्ट फील कर रहा है, ऐसा नहीं।
ये सुनिश्चित करना मजिस्ट्रेट का काम है कि दोनों ही पार्टी कंफर्टेबली इस प्रोसेस के गोन थ्रू हो जाएं। ठीक, दूसरा क्या प्रोसेस है, ऑडियो वीडियो मीन्स, यानी कि ये जो आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस होगा इसकी वीडियोग्राफी भी होएगी और जो आपकी ऑडियो है उसको भी रिकॉर्ड किया जाएगा। पहले सिर्फ वीडियोग्राफी का प्रोविजन था, अब ऑडियो वीडियो मीन्स लिखा है। तो याद रखना है जो जो छोटे छोटे चेंजेस हुए हैं वो सारे हमें याद रखने हैं, प्रीलिम्स में इन्हीं से क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक, अब सेक्शन 55 बात करता है procedure when police depute subordinate officer. ये इस सिचुएशन की बात करता है कि सपोज किसी व्यक्ति ने ऑफेंस किया है विदाउट वारंट, यानी कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है जिसमें पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि आपको विदाउट वारंट वो अरेस्ट कर सकते हैं। ठीक, तो अरेस्ट कौन करेगा, या तो एसएचओ कर सकता है या इन्वेस्टिगेटिंग, जो इन्वेस्टिगेशन जिसने स्टार्ट करी है। तो अगर लगता है एसएचओ को या इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को कि मैं कहीं और बिजी हूँ या मेरे को नहीं जाना, तो ऐसी सिचुएशन में एसएचओ या आईओ अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स को रिटन नोटिस दे सकते हैं कि आप ऐसे ऐसे एक व्यक्ति को जो नोटिस में लिखा हुआ है इस व्यक्ति के पास जाइए और उसको विदाउट वारंट अरेस्ट करिए। तो ये पावर की बात करेंगे सेक्शन 55 में, एक बार पढ़ लेते हैं। एसएचओ और IO without warrant, it means कि एक ऐसा ऑफेंस हुआ है जिसमें एसएचओ यानी officer in charge of police station या इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास पावर है कि वो किसी व्यक्ति को विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकते हैं। ठीक, और अगर वो वहां जाना नहीं चाहते, यानी एसएचओ और आईओ नहीं जाना चाहते कि मैं पर्सनली जाकर अरेस्ट करूं, तो उस सिचुएशन में एसएचओ या आईओ अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर को कहेंगे कि आप जाके अरेस्ट करो। इसके लिए उन्हें एक रिटन ऑर्डर देना पड़ेगा, यानी कि एसएचओ या आईओ को एक रिटन ऑर्डर लिखना पड़ेगा और उसमें यह भी लिखना पड़ेगा कि जिस पर्सन को आप अरेस्ट करने जा रहे हो उसका क्या नाम है, क्या एड्रेस है, यानी कि उसके बारे में मेंशन करना जरूरी है और यह भी बताना जरूरी है कि क्या ऑफेंस उसने कमिट करा है। ठीक, before arrest notify the substance and if he requires show notice. It means कि अरेस्ट करने से पहले, यानी कि जो सबॉर्डिनेट ऑफिसर है जो अरेस्ट करने जा रहा है, वो अरेस्ट करने से पहले जिस पर्सन को अरेस्ट करना है उसको बताएंगे कि आपने ये ऑफेंस किया है, मेरे पास नोटिस है। ठीक, तो अगर वो चाहे तो डिमांड भी कर सकता है, मेरे को नोटिस दिखाइए, ऐसे नोटिस में क्या लिखा है। तो अगर वो चाहेगा, यानी जिस व्यक्ति को अरेस्ट करने चाह रहे हैं अगर उसने डिमांड करी तो हमें उसको नोटिस भी दिखाना पड़ेगा कि ये लीजिए नोटिस, आपको विदाउट वारंट हम अरेस्ट कर सकते हैं। सेक्शन 56 बात करता है हेल्थ और सेफ्टी की, यानी कि जिस पर्सन को हमने विदाउट वारंट अरेस्ट किया है और अपने पुलिस स्टेशन में है, तो ये ड्यूटी भी हमारी है कि हम उसकी हेल्थ और सेफ्टी का ध्यान रखें। ये बात करता है सेक्शन 56। सेक्शन 57 में है arrested person to be produced before magistrate and SHO, यानी कि जिस व्यक्ति को हमने अरेस्ट किया है, अब अरेस्ट करके हम उसको या तो एसएचओ के पास ले जाएंगे जो officer in charge of police station होगा, या फिर उस मजिस्ट्रेट के पास जिसके पास अथॉरिटी है या कॉम्पिटेंसी है उस केस को सुनने के लिए। लेट्स सपोज कांस्टेबल है, कांस्टेबल ने किसी एक व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया विदाउट वारंट, ठीक, तो वो कहाँ ले जा सकता है, यानी वो दो अथॉरिटी के पास ले जा सकता है। पहले एसएचओ यानी officer in charge of police station के पास, कांस्टेबल ने अरेस्ट किया, जीप में बैठाया और लेके चला गया पुलिस स्टेशन और एसएचओ के सामने प्रोड्यूस कर दिया, पहली कंडीशन। दूसरी, या मजिस्ट्रेट जो सेक्शन 190 में कॉम्पिटेंसी रखते हैं कॉग्निजेंस लेने के लिए, उनके सामने भी वो प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ये लिखा है when arrested without warrant subject to bail, तो यानी कि हम जब उसको अरेस्ट कर लेंगे विदाउट वारंट, या तो एसएचओ के सामने या मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस कर देंगे। अब कब प्रोड्यूस नहीं करेंगे, अगर पुलिस ऑफिसर ने उसको ऑलरेडी बेल दे दी, अगर कोई बेलेबल ऑफेंस है उसने बेल के लिए अप्लाई किया, अगर बेल दे दी तो जब प्रोड्यूस करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज हम प्रोड्यूस करेंगे। सेक्शन 58 बात करता है arrested person not to be detained more than 24 hours, यानी कि अब ये ऐसी सिचुएशन की बात करा जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया है पुलिस स्टेशन में वो है, तो अब हम उसको पुलिस स्टेशन में कितने टाइम तक के लिए रखेंगे। ऐसा तो है नहीं कि एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, हफ्ता हो गया, महीना हो गया, पुलिस स्टेशन में ही है, उसको बाहर ही नहीं निकलने दे रहे, ऐसा नहीं होगा। तो इन्होंने टाइम स्पेसिफाई कर दिया कि कितने टाइम तक आप उसको अपनी कस्टडी में या पुलिस स्टेशन में रख सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे लिखा है पर्सन अरेस्टेड विदाउट वारंट, यानी जिस व्यक्ति को हमने विदाउट वारंट अरेस्ट किया है हम उसको अपनी कस्टडी में रख सकते हैं फॉर अ रीजनेबल टाइम, एक रीजनेबल टाइम तक ही अपनी कस्टडी में यानी पुलिस स्टेशन में हम उस व्यक्ति को रख सकते हैं। अब ये रीजनेबल टाइम क्या है? रीजनेबल टाइम है not more than 24 hours, यानी 24 घंटे से ज्यादा नहीं रख सकते। 24 घंटे ही उसे अपनी कस्टडी में रखेंगे, 24 घंटे से ज्यादा नहीं रख सकते, ठीक। अब ये जो 24 घंटे हैं इसमें ना जो आपको जिस प्लेस से उसको अरेस्ट किया है और पुलिस स्टेशन तक या मजिस्ट्रेट के सामने ले जाने तक का जो टाइम लगा है, एक घंटा लगा या दो घंटे लगे, दस घंटे लगे, कहीं ट्रैफिक मिल गया, तो ये जर्नी का जो टाइम है ना उसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा इस 24 घंटे में से, ठीक। अगर सपोज उसको अरेस्ट किया, अरेस्ट करने के बाद जब मजिस्ट्रेट या मजिस्ट्रेट के सामने ले जा रहे हैं तो सपोज करो 30 घंटे हो गए, बट उसमें से जो 10 घंटे थे वो जर्नी में निकल गए, तो बचा कितना, 20 घंटे। तो अगर 4 घंटे और चाहे पुलिस ऑफिसर तो वो अपनी कस्टडी में रख सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे यही बात किया, जर्नी टाइम नॉट इंक्लूडेड, यानी 24 घंटे में जर्नी टाइम जो आपका लगेगा उसको इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अब ये कहाँ से कहाँ तक की जर्नी बात कर रहे हैं, जिस जगह से उसको अरेस्ट किया है और मजिस्ट्रेट की court तक का टाइम, ठीक, इस जर्नी के ड्यूरेशन में उसका जो टाइम लगेगा उसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। अब ये जो मजिस्ट्रेट है ना, इसमें नया न्यू चीज इंट्रोड्यूस हुई है बीएनएसएस में, पहले नहीं थी, वेदर ज्यूरिसडिक्शन और नॉट, यानी कि ये जो मजिस्ट्रेट है चाहे इनका केस पे ज्यूरिसडिक्शन हो या ना हो, हम कर सकते हैं। इट मीन्स कि सपोज करो 24 घंटे होने वाले हैं, ठीक, और मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करना है। तो अब हम कोई से भी मजिस्ट्रेट के सामने कर सकते हैं, चाहे उनका उस केस पे जुरिस्डिक्शन हो ना हो। क्यों? क्योंकि टाइम बहुत कम बच रहा है, ऐसा ना हो जाए कि हम 24 घंटे से ज़्यादा टाइम ले लें तो वो जो कस्टडी हो जाएगी वो एक इलीगल कस्टडी हो जाएगी। तो इस चीज़ से बचने के लिए ये वाला प्रोविजन ऐड किया गया है, चाहे मजिस्ट्रेट का जुरिस्डिक्शन हो या ना हो। अब बात करते हैं सेक्शन 59 बात करता है report, police to report apprehension, ठीक, कि जो पुलिस है एप्रीहेंशन बेसिकली बात करता है जब हम किसी व्यक्ति को अरेस्ट करके रख लेते हैं, ठीक। तो ये जो अरेस्ट करके रखेंगे इसकी भी रिपोर्ट हमें बतानी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि पुलिस की मनमानी चलेगी, किसी व्यक्ति को उठा लिया तो उसकी रिपोर्ट भी नहीं बताएंगे, कोई कंट्रोल ही नहीं किसी का, ऐसा नहीं है। जब पुलिस अरेस्ट करती है तो उस अरेस्ट के बारे में अपने सुपीरियर अथॉरिटी को बताना पड़ता है, ठीक। अब बात आती है किसको बताएं, तो हम बताएंगे डीएम को या फिर एसडीएम को। कौन बताएगा? एसएचओ, ठीक, जो officer in charge of police station होगा वो या तो डीएम को या एसडीएम को ये बताएंगे कि हमने ऐसे ऐसे इन इन व्यक्ति को विदाउट वारंट अरेस्ट किया है आपके जुरिस्डिक्शन में, right. Whether release on bail और नॉट, चाहे उनको बेल पे छोड़ दिया गया हो अभी तक या नहीं छोड़ा। यानी कि जो पूरी जो हमने अभी पढ़ा था ना कुछ एक दो लेक्चर पहले कि डेजिग्नेटेड पुलिस ऑफिसर भी अपॉइंट होगा, यानी कौन था वो? असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर। उसका काम क्या था? अपनी एक इंफॉर्मेशन को मेंटेन रखना। तो वो यही मेंटेन रखेगा किस व्यक्ति को हमने विदाउट वारंट अरेस्ट किया है, क्या उसे बेल पे छोड़ दिया गया है, उसका नाम क्या है, उसका एड्रेस क्या है, किस ऑफेंस के लिए उसको पकड़ा गया है। तो ये जो सारी डिटेल है ना, बाद में एसएचओ लेके जाएंगे डीएम के पास या फिर एसडीएम के पास, ठीक। और चाहे उन इन इंसानों को ऑलरेडी बेल दे दी गई हो ना, ना दी गई हो, बट ये इंफॉर्मेशन बताना जरूरी है, राइट। सेक्शन 60 बात करता है डिस्चार्ज ऑफ पर्सन एप्रीहेंडेड, यानी कि जिन व्यक्तियों को हमने अरेस्ट किया है उनको कब कब हम डिस्चार्ज कर सकते हैं। डिस्चार्ज मतलब कब छोड़ सकते हैं अपनी कस्टडी से। तो किस किन किन कंडीशन में छोड़ सकते हैं कि अगर हमने अरेस्ट कर लिया और उन व्यक्तियों ने या तो बॉन्ड भर दिया या बेल बॉन्ड भर दिया या मजिस्ट्रेट ने स्पेशल ऑर्डर दे दिया कि इनको छोड़ दो, तो इन तीन सिचुएशन में हम डिस्चार्ज कर सकते हैं। ये जो बेल बॉन्ड वाले सिचुएशन है ना, ये अभी न्यू प्रोविजन ऐड हुआ है, पहले नहीं था। पहले सिर्फ बेल था और बॉन्ड था, बट अब बॉन्ड, बेल बॉन्ड और स्पेशल ऑर्डर ऑफ मजिस्ट्रेट, इन तीन सिचुएशन में ही हम डिस्चार्ज कर सकते हैं अरेस्टेड पर्सन को। सेक्शन 61 बात करता है power to pursue and retake. Let suppose कि हमने अरेस्टेड पर्सन को आ, अपनी कस्टडी में रखा और वो वहां से भाग गया, एस्केप भाग गया, या उसको वहां से किसी आ, उनके गैंग ने उसको रेस्क्यू कर लिया, अपनी कस्टडी से उसे भगा लिया। तो ऐसी सिचुएशन में जिस पुलिस ऑफिसर की कस्टडी में वो था और जिसकी कस्टडी से वो भाग गया है, तो वो पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि वो उसका पीछा करेंगे और पूरे इंडिया में किसी भी प्लेस पे जाकर उसको पीछा करके उसको अरेस्ट कर सकते हैं। ये पावर दी है सेक्शन 61 में, याद रखना, ठीक है।
सेक्शन 62 बात करता है अरेस्ट अकॉर्डिंग टू बीएनएसएस, यानी कि अगर आप किसी व्यक्ति को भी अरेस्ट करने जा रहे हो तो ये ध्यान रखना कि बीएनएसएस में जो लिखा है उसी के अकॉर्डिंग अरेस्ट होगा, इससे बाहर आप नहीं जा सकते हो। तो ये एक लिमिटेशन लगा दी गई है उन व्यक्तियों पे जिनके पास पावर है कि आप अरेस्ट कर सकते हो। आई होप 62 तक आपको सब चीज़ समझ में आई होगी। जिसको नहीं आई कमेंट करके आप पूछ लेना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.